Manipur को उग्रवादियों से मुक्त करने का काम किया गया। Manipur में जहां अफीम की खेती पॉपिंग सीड के नाम से जिसे जाता था, जिसके कारण वहां के लगभग 70% वन क्षेत्र के भूभाग को बर्बाद करने का काम किया था, उसे नष्ट करने का काम अगर कोई कर रही है तो वो भाजपा की सरकार थी और केंद्र सरकार के दिशा निर्देश में ये काम हो रहा है। हाई कोर्ट के आदेश से कोई अपने पॉलिटिकल पार्टी ने कोई विधानसभा में बैठ करके निर्णय नहीं लिया कि हम इसको आदिवासी बनाएंगे। हाई कोर्ट का दिशा निर्देश हुआ कि इस कम्युनिटी को भी आदिवासी का दर्जा मिलना चाहिए और उसके आधार पर अगर कोई सरकार कानून बनाती है तो क्या लड़ाई लड़ाने का काम कर रहे हैं? अरे लड़ाई लड़ाने का काम तो वो कर रहे हैं जब राहुल गांधी जैसे लोग जाते हैं और ईसाई और चर्च और पादरियों के संगठनों के साथ मिल करके इसे राजनीतिक और धार्मिक रूप देने का काम करते हैं।
लेकिन पूरा झारखंड को लूटने का काम अगर कोई किया है तो कांग्रेस ने किया है।
नमस्कार, मैं प्रभात रंजन मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। 2024 को लेकर जनता का क्या मिजाज है ये जानने के लिए आज हम एक फेस्ट में पहुंचे हैं। ये North East student festival है जहां पूरे देश से लोग आए हुए हैं, अलग-अलग समूहों के लोग हैं, तो उनसे बात करेंगे।
भैया एक्चुअली इसमें बात है कि 2014 से जब से Modi जी प्रधानमंत्री बने, उन्होंने एक्ट ईस्ट की पॉलिसी अपनाई, यानी उत्तर पूर्व के राज्यों की ओर देखने की बात कही। याद होगा उनका पहला संबोधन था जब उन्होंने कहा था कि उत्तर पूर्व के राज्यों के लोग हमारे इंग्लिश अच्छा बोलते हैं, अगर वहाँ कॉल सेंटर दे करके ज़्यादा से ज़्यादा जॉब उपलब्ध कराया जाए और उनके बीच कनेक्टिविटी बढ़ाई जाए तो हमारे बीच की जो दूरियाँ हैं, जो खामियाँ हैं, उसको हम पाट सकते हैं। इसके बाद देखिए लगातार इस सरकार में हाईवे का निर्माण हुआ है, कम से कम 7 नए हवाई अड्डे बने हैं। एक समय बीस हज़ार रुपये का लगभग खर्चा आता था दिल, दिल्ली से जाकर के या तो त्रिपुरा जाना हो या नागालैंड। आज के समय में मात्र 5 से आठ हज़ार रुपये में लोग दिल्ली से त्रिपुरा या उत्तर पूर्व के राज्यों की दूरी हवाई यात्रा के माध्यम से तय कर रहे हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी और अन्य केंद्रीय विश्वविद्यालयों में उनके लिए अलग से कोटे बनाए गए, साथ ही साथ वहाँ 5 नए केंद्रीय विश्वविद्यालयों का निर्माण हुआ है, एम्स बने हैं और रेलवे की लाइनें भी अब हर एक उत्तर पूर्व के राज्यों में पहुंचाई जा रही है, जिसके द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा उत्तर पूर्व के लोगों को, इसके साथ ही साथ भाषा से, प्रेम से, संस्कृति से लगभग पहली बार हुआ है कि Modi सरकार के 2014 के कार्यकाल से लेकर के 2023 तक लगभग 28 केंद्रीय मंत्रियों ने सबसे ज़्यादा आज तक का रिकॉर्ड है, लगातार उत्तर पूर्व के राज्यों का दौरा किया और कोई महीना ऐसा खाली नहीं रहता जब किसी न किसी उत्तर पूर्व के राज्यों में पहली बार भारत का कोई केंद्रीय मंत्री लगातार जाता है।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम सुमन सौरभ हुआ, मैं झारखंड के चतरा जिले से हूँ।
कहाँ से हैं आप? तो सुमन जी, यही जो आपने जो इतनी सारी बातें बोली, यही चीज़ अमूमन नरेंद्र Modi बोलते हैं, मुझे लगता है आप उनका भाषण काफ़ी सुनते हैं, लेकिन वो Manipur पे कुछ नहीं बोलते। ऐसा विपक्ष कहता है कि उनके राज्य में Manipur जल रहा था, बहुत ज़्यादा बोलने वाले प्रधानमंत्री चुप रह जाते हैं।
आप इसको सीधा Manipur में कैसे उन्होंने संवाद नहीं किया? Manipur पे देखिए उन्होंने संसद में खुद, मुझे लगता है अगर आप टाइम ड्यूरेशन में देखेंगे लगभग उन्होंने 2.5 मिनट तक इस संबंध में बातचीत की और इस घटना को जो भी लगातार Twitter के माध्यम से कुछ दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं हुई थी उसके बारे में चर्चा की कि ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके साथ साथ सबसे बड़ी बात है, देश का केंद्रीय गृह मंत्री स्वयं Manipur में दौरा किया, डीजीपी के साथ बैठक किया, वहाँ के जितनी क्षेत्रीय जनजातीय लोग थे उनके साथ बैठक कर रहा है। जब देश का खुद सबसे बड़ा, प्रधानमंत्री के बाद दूसरा सबसे बड़ा पद होता है गृह मंत्री, वो खुद दौरा कर रहा है, लोकसभा में सवालों का जवाब दे रहा है। उसके बाद प्रधानमंत्री Modi जी से ही आपको आशा क्यों है? इसके बाद इतना ही नहीं, उन्होंने लगभग दो बार संवाद के माध्यम से अपनी बातों को Manipur में रखा है।
क्या आपको लगता है कि Manipur को भाजपा ने जलने के लिए छोड़ दिया? जी।
और जो गलत किए हैं उनका अरेस्टिंग भी हुआ है, ऐसा तो नहीं है कि कार्रवाई नहीं हुआ है। तो लो, जो लोग कहते हैं कि Manipur पे अगर नहीं बोल रहे हैं तो वो लोग गलत कह रहे हैं। Manipur पे अगर नहीं बोल रहे हैं तो फिर अरेस्टिंग कैसे हो जा रहा है? जब भी संज्ञान में अरेस्टिंग लिया गया। लेकिन विपक्ष का तो काम है कि Modi जी गलत कर रहे हैं, Modi जी के पास टाइम नहीं है, तो ये विपक्ष का काम है।
Manipur को जलने के लिए नहीं छोड़ा गया है, Manipur को उग्रवादियों से मुक्त करने का काम किया गया।
ये लोग,
Manipur में जहां अफीम की खेती पॉपिंग सीड के नाम से जिसे जाता था, जिसके कारण वहां के लगभग 70% वन क्षेत्र के भूभाग को बर्बाद करने का काम किया था, उसे नष्ट करने का काम अगर कोई कर रही है तो वो भाजपा की सरकार थी और केंद्र सरकार के दिशा निर्देश में ये काम हो रहा है। और इसमें बीएसएफ भी, केंद्रीय रिजर्व पुलिस के फोर्स के बल भी मदद कर रहे थे। तो ये जो लोग बोल रहे हैं कि Manipur को जलने के लिए छोड़ दिया गया है, लगातार वहाँ असम राइफल्स के माध्यम से पुलिस के साथ कोऑपरेट करके शांति स्थापना की बात की जा रही है, दोनों कम्युनिटियों के साथ बैठकें की जा रही है।
आप गए थे क्या Manipur?
मैं गया नहीं था, पर जो भी मैं झारखंड में रहता हूँ, ये पहला सरासर तो सवाल ही गलत है कि आप गए थे। नहीं नहीं, अगर केरल में कुछ घटनाएं हो गई तो मैं जाऊंगा तभी उसे बोलने के लिए हक है।
आपने अरे अरे अरे, जिस जिस तरीके से, अरे महाराज, जिस तरीके से आप बोल रहे थे कि असम राइफल्स एंड ऑल, तो हमको लगा कि शायद आप कम्युनिकेशन का पार्ट रहे हैं।
हाँ, अब मैं बताता हूँ मैं कैसे कम्युनिकेशन का पार्ट रहा हूँ। वहाँ पर मैती करके एक कम्युनिटी है और मैती और कुकी के बीच आप जैसा जानते हैं लड़ाई चलता है। मैती के बहुत सारे समुदाय के लोग हमारे मित्र हैं जो दिल्ली बेंगलोर में रहते हैं, और उन लोगों के लिए हम लोगों ने एक रिलीफ का फंड का कार्यक्रम भी चालू किया था कि जो मैती समुदाय के बच्चे, जो बच्चे स्कूलों में पढ़ नहीं पा रहे, जिनको मिड डे मील के भोजन नहीं मिल रहा है, वो रिलीफ कैंपों में रह रहे थे, उनके लिए हम लोगों ने सहायता शिविर आयोजन किया था और कुछ धनराशि संग्रह करके हमने Manipur भेजने का काम किया था। अतः ये सारी जानकारियाँ वहाँ के फ़ोन के माध्यम से भी प्राप्त हुई।
तभी मैंने पूछा क्योंकि आपकी जो जानकारी थी वो विस्तृत थी, तो मुझे लगा कि आप, अगर आपके पास ग्राउंड जीरो के इनपुट हैं। ये भाजपा के ऊपर जो विपक्षी दल हैं वो लगातार आरोप लगाते हैं कि ये नॉर्थ INDIA में इन्होंने एक लड़ाई चालू कर दी हिंदू मुसलमान में, साउथ INDIA में वो हिंदी वर्सेस अदर लैंग्वेजेस की लड़ाई करवाते हैं, और इस बार North East भी उन्होंने नहीं बख्शा, इन्होंने कुकी वर्सेस मैतई कर दिया, और जो भी आदिवासी बहुल इलाके हैं वहाँ आदिवासी बनाम अलग आ, दूसरे समुदाय ये लड़ाई करवाते हैं, और इनकी लड़ाई नफरत पर टिकी हुई है जिससे ये वोट कमाते हैं।
अगर लड़ाई नफरत पर टिकी हुई है, हाँ, तो समानता देने का भारत के जो हमारा संविधान उसमें समानता का अधिकार कहा गया। अगर किसी कम्युनिटी को हम समानता का अधिकार देते हैं तो क्या लड़ाई नफरत पर टिकी हुई है? जो जनजाति 1950 के पहले आदिवासी थी मैती, उसको बाद में किसी भी तरह से जो भी परिस्थिति रहो संविधान से हटा करके उसको जनरल में ला दिया गया। अगर उसको हाई कोर्ट के आदेश से कोई अपने पॉलिटिकल पार्टी ने कोई विधानसभा में बैठ करके निर्णय नहीं लिया कि हम इसको आदिवासी बनाएंगे, हाई कोर्ट का दिशा निर्देश हुआ, कि इस कम्युनिटी को भी आदिवासी का दर्जा मिलना चाहिए और उसके आधार पर अगर कोई सरकार कानून बनाती है तो क्या लड़ाई लड़ाने का काम कर रहे हैं? अरे लड़ाई लड़ाने का काम तो वो कर रहे हैं जब राहुल गांधी जैसे लोग जाते हैं और ईसाई और चर्च और पादरियों के संगठनों के साथ मिल करके इसे राजनीतिक और धार्मिक रूप देने का काम करते हैं। राजनीतिक रंग तो वो दे रहे हैं जो यूरोप में बैठ करके सिर्फ ईसाइयों का गुणगान कर रहे हैं कि वहाँ ईसाई कम्युनिटी को दबाया जा रहा है। राजनीतिक और धार्मिक रंग वो लोग दे रहे हैं जो बार बार इसे एक ईसाई वर्सेस हिंदू मामला दिखाते हैं। ये लोग दे रहे हैं जो वेटिकन में ऐसी खबरें फैलाते हैं कि वहाँ पे ईसाई को सताया जा रहा है। राजनीति क्या भाजपा ने कभी बोला कि मैती हिंदू है या हिंदू कम्युनिटी को वहाँ दबाया जा रहा है? 108 साल पुराना इस्कॉन का मंदिर जला दिया गया, कभी भाजपा ने हल्ला किया? कहीं आपने हमारे नेशनल ट्वीट या किसी में भी देखा कि 108 साल पुराना मंदिर को जला दिया गया? लेकिन आप कांग्रेस का Twitter हैंडल उठाइए, आप वहाँ के क्षेत्रीय पार्टियों का Twitter हैंडल उठाइए, चर्च का Twitter हैंडल उठाइए, बिशप काउंसिल ऑफ INDIA का Twitter हैंडल उठाइए, आपको दिखेगा कि ईसाइयों को लगातार दबाया जा रहा है। कभी इस्कॉन ने भी इस बारे में नहीं किया कि हिंदुओं को दबाया जा रहा है। लेकिन ये काम अगर कोई कर रहे हैं तो वैसे संगठन है जिन्हें देश में टुकड़े टुकड़े गैंग के नाम से जाना जाता है, जिन्हें देश को तोड़ने वाली शक्तियों के रूप में पहचाना जाता है और जिन्हें देश में धार्मिक लड़ाई, क्योंकि जब वो विकास के मुद्दे पर नरेंद्र Modi के साथ चुनाव जीत नहीं सकते तो उन्होंने उल्टे दरवाजे का सहारा लेकर के अब इस कभी से ये धार्मिक रंग रूप का नारा देते हैं, कभी इसे भाषा का मुद्दा बनाते हैं, कभी इसे हिंदू मुसलमान का बनाते हैं। कितनी बार यहाँ दंगा हुई नरेंद्र Modi के सरकार के आने के बाद से, आपको जीरो रिकॉर्ड मिलेगा, चाहे गुजरात का हो और या अब तक का जो है रिकॉर्ड है। अयोध्या जैसा इतना बड़ा मंदिर का फैसला आया, दो लोगों ने देश में हवा बना के रखा था कि जिस दिन अयोध्या पे कोर्ट फैसला करेगा उस दिन देश में खून की धारा बह, बह उठेगी, खून की नदियां बह उठेगी। पर क्या इस तरह का कभी हुआ? ये नरेंद्र Modi जी का सक्षम नेतृत्व था कि यहाँ सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को एकदम शांतिपूर्ण तरीके से लागू किया गया और देश में सामाजिक और सौहार्दता बढ़ाने का काम किया गया।
फिर कश्मीर तीन सौ सत्तर, तीन सौ सत्तर भी हटा। पहले से हवा बना करके लोग रखे हुए थे कि अगर यदि वो हटा दिया जाएगा तो देश में क्रांति आ जाएगा। ऐसा तो कुछ हुआ नहीं, सब कुछ शांतिप्रिय ढंग से चल रहा है। दूसरी चीज़, आपने एक बात बोला था कि आदिवासी को सम्मान नहीं दिया जा रहा है। ये वो देश है, यहाँ के वो प्रधानमंत्री हैं और यहाँ का वो कॉन्स्टिट्यूशन है कि एक आदिवासी को राष्ट्रपति बना दिया गया।
कहते हैं, देखिए आपको पता होगा अभी कुछ दिनों पहले एक बयान आया था डीएमके के नेता का कि सनातन जो धर्म है वो डेंगू और कोरोना जैसा है, तो काफ़ी विवाद हुआ। तो उस पर उन्होंने आगे फिर एक विवाद दिया कि सनातन का खत्म होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये सनातन की ही वजह से ऐसा हुआ है कि द्रौपदी मुर्मू जी को आ, संसद के उद्घाटन कार्यक्रम में नहीं बुलाया गया क्योंकि वो आदिवासी थी।
ये तो बिल्कुल गलत है। जहाँ देश के सर्वोच्च कुर्सी पे और सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसको बोला जाता है, वहीं राष्ट्रपति अगर बना के बैठा दिया गया तो उससे बड़ा और सम्मान क्या होगा अगर कार्यक्रम में नहीं बुलाया गया तो?
वो कह रहे वो तो बाबा साहब की देन है, सनातन की ये then है कि संसद के उद्घाटन में नहीं बुलाया गया।
एक चीज़, दूसरी चीज़ है, सनातन, सनातन विश्व की, विश्व की सबसे पुरानी धर्म सनातन है।
नहीं,
और इसको मिटाने वाले खुद मिट गए, बहुतों आए मिटाने का प्रयास किए। उठा करके देख लीजिए, मुग, मुगल लोग का यहाँ पे आया और बहुत सारे आक्रांत लोग यहाँ पे आए भारत में, लेकिन कोई मिटा नहीं पाया।
और जो लोग सनातन के खिलाफ गलत जो प्रचार कर रहे हैं उनका काम है करना, वो करते रहेंगे, लेकिन देश चलते रहेगा और सनातन को कोई कभी मिटा नहीं पाया। और सनातन ही एक ऐसा धर्म जो बोलता है वसुधैव कुटुंबकम, पूरा विश्व एक परिवार है।
ठीक है, और लोगों से बात करते हैं। हाँ।
पत्रकार बंधु, अभी आप एक सवाल आप करके गए, आपने कहा कि बीजेपी पे आरोप लगता है कि वो दंगा करवा के वोट लेती है, ठीक है। बीजेपी के जो बीजेपी पार्टी के कितने नेता हैं जिनके मुंह से आज तक आपने ये सुना है कि ये धर्म बेकार है, इसको ख़त्म कर देना चाहिए, ये धर्म इस बीमारी की तरह है, इसको ख़त्म कर देना चाहिए? कोई है एक एक भी कोई नेता? ट्वीट देखा आपने? आपने फेसबुक पे देखा है क्या? तो आप बताओ कि दंगा करके वोट कौन लेना चाहता है, बीजेपी या विपक्ष वाले? कौन करना चाहता है तुष्टिकरण का राजनीति? ये बता पहले, आप ये बताइए आप, उसके बाद आगे मैं जवाब देता हूँ आप
नहीं, ये मेरा काम नहीं है कुछ बताना, क्योंकि मैं फिर मैं विपक्षियों को कोट करूंगा। अगर आप Modi जी के पक्ष में बात कर रहे हैं तो मेरा काम क्या है, सुनिए मेरी बात, मेरा काम यह है कि मैं कांग्रेस के जानिब से सवाल पूछूं।
करिए आप
अगर आप कांग्रेसी होते तो मैं भाजपा के जानिब से सवाल पूछता, है कि नहीं?
जी, करिए। नहीं ठीक है, मैंने जो जवाब दिया, मैंने जो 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 जवाब दिया,
मैं आपसे ये पूछना, हाँ ये ये मेरा प्रोफेशन है।
लेकिन एक एक लाइन बोलेंगे सर, आपने बोला कि राष्ट्रपति को क्यों नहीं बुलाया गया, उदयनिधि जी, यही बात है ना, उस लड़के का आपका आपको इतिहास पता नहीं है।
हाँ
चले थे कॉलेज पढ़ने, लोयला कॉलेज, वहाँ से निकाले गए, फिर चले फिल्म एक्टर बनने, वहाँ पर भी फ्लॉप हो गए। अब बाप के बैसाखे की सहारी चढ़ करके वो राजनीति में अपना हीरो बनना चाहते हैं, वहाँ भी फेल है। अगर उनको थोड़ा सा भी पॉलिटिकल नॉलेज होता, पॉलिटिकल सेंस होता, तो वो सवाल नहीं उठाता। भारत में राष्ट्रपति का पद प्रधानमंत्री से बड़ा होता है। हाँ, अब किसी कार्यक्रम में मुख्य अतिथि प्रधानमंत्री तय हो जाए तो उसके बाद और किसी को बुला सकते क्या प्रोटोकॉल में? क्या क्या वहाँ पे अगर हम बाद में किसी को बुलाएंगे तो वो अपमान होगा या नहीं? हाँ, तो प्रोटोकॉल के हिसाब से संसदीय कमेटी ने तय किया कि हमारा मुख्यमंत्री अतिथि प्रधानमंत्री होगा, और इसके बाद अगर वो राष्ट्रपति को बुलाते तो उनका अपमान होता। और ये भारतीय जनता पार्टी प्रोटोकॉल के मामले में, डिसिप्लिन के मामले में सभी लोगों को पता है कि हम नंबर वन हैं। डिसिप्लिन के मामले में किसी से कंप्रोमाइज़ नहीं करते, भले ही अपने सदस्यों को अगर सस्पेंड भी करना पड़े तो हम पीछे नहीं हटते।
सुमन सौरभ साहब बड़ी बात कर रहे हैं, एक बात मुझे और बताइए। एक आपने सुना होगा, आप झारखंड से आते हैं, आदिवासी बहुल इलाका है वो, ठीक है, और मेरे को भी पिछले साल इसी समय झारखंड जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था। हालांकि एक दुखद घटना के कारण मैं वहाँ पे गया था। अंकिता आपको याद होगी, जिसे शाहरुख नाम के एक व्यक्ति ने जलाया था। राहुल गांधी बार बार कहते हैं कि ये आदिवासी को वनवासी कह देते हैं और उनका ही शोषण करते हैं, उनकी ज़मीनें छीन कर अपने उद्योगपति मित्रों को बांटते हैं। ये जो सरकार है वो आदिवासी विरोधी है, जो स्थानीय लोग हैं उनके विरोधी है। तभी तो झारखंड में आप लोगों को हरा भी दिया गया बीजेपी को।
आदिवासी विरोधी सरकार कहने वाले से पूछना चाहिए, जिनके देश में सत्तर साल सरकार थी, उन्होंने आदिवासियों के लिए मंत्रालय बनाया?
आदिवासियों के लिए मंत्रालय किसने बनाया? कैबिनेट में सबसे ज़्यादा आदिवासियों की मंत्रियों की सूची आज सबसे ज़्यादा किस सरकार में है? अभी लगभग कितना, मुझे लगता है अठहत्तर साल से ज़्यादा हो जा रहा है, सब सतहत्तर साल। तो किसकी सरकार में सबसे ज़्यादा आदिवासियों को मंत्री बनाया गया? आदिवासियों की सबसे बड़ी आबादी वाला राज्य मध्य प्रदेश में है। पिछले पंद्रह साल से वहाँ पर किसका शासन है? उनको भी देखना चाहिए अगर आदिवासियों के खिलाफ है। और वनवासी कहने का संदर्भ दूसरा है यहाँ, क्योंकि संघ परिवार ये मानता है कि आदिवासी शब्द हमारा नहीं है, हमारे यहाँ सभी लोग आदिवासी हैं। जो इंडिजेनियस वर्ल्ड, जो इंडिजेनियस शब्द है इंग्लिश, उसका बहुत सारे वामपंथी संगठन यहाँ आदिवासी कह के ट्रांसलेशन करते हैं और उसी को हमारा संघ परिवार वनवासी कह के ट्रांसलेट करता है। और इसलिए क्योंकि इसका ऐतिहासिक संबंध है, हम इसको माता सबरी से जोड़ते हैं। जब भगवान रामचंद्र वनवास पे गए थे तो माता सबरी का झूठा बेर खाने वाले स्वयं हमारे भगवान थे। और हम जो उनकी विचारधारा पे चलते हैं, हम जय श्री राम का नारा लगाते हैं, और जब हम खुद आदिवासियों का जूठा बेर खाते हैं तो हम उनसे दूर कैसे होंगे? शायद उनको पता नहीं कि हमारे दो दो विधायक थे झारखंड में। बंदी उरांव सबसे पहले विधायक थे 1978 के समय में, जिस समय जनता पार्टी भी और जनसंघ एक पार्टी हुआ करती थी। उसी समय से हमारे झारखंड में सबसे पहले आदिवासी विधायक हुआ करते थे। बाद में केंद्र सरकार में चल करके एक बहुत बड़े कांग्रेस के मंत्री थे स्वर्गीय कार्तिक उरांव, एचईसी जो रांची में उसकी स्थापना का भी श्रेय में उनको जाता है, और बहुत सारे साथ केंद्रीय गृह राज्य मंत्री का भी पद उन्होंने संभाला था। उन्होंने भी अपने रिटायरमेंट के टाइम कहा था कि अगर आदिवासियों को कोई बचा सकता तो वो भारतीय जनसंघ है, कांग्रेस में वो दम नहीं कि आदिवासियों की हक की आवाज़ की लड़ाई की वो बात कर सकता है।
एक बात और, कांग्रेस जब कांग्रेस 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 जब आदिवासियों के शोषण की बात करती है तो उन्हें एक चीज़ खुद पे झांकना चाहिए।
आदिवासी को भगवान का दर्जा भी दिया गया है, भगवान बिरसा मुंडा।
2005 की मैं एक घटना आपको बताता हूँ। उस समय मधु कोड़ा निर्दलीय विधायक थे और कांग्रेस के ही लोग उनको पीछे के दरवाजे से समर्थन दे करके एक निर्दलीय विधायक को मुख्यमंत्री बना दिए और मुख्यमंत्री बना करके चेहरा उनका आगे था, लेकिन पूरा झारखंड को लूटने का काम अगर कोई किया है तो कांग्रेस ने किया है। और कांग्रेस यहाँ तक आदिवासी के शोषण किया कि लास्ट में जा कर के जब उनका भ्रष्टाचार का आरोप जब उन पर लगने लगा तो बैक हो गया, उसका सरकार चला गया, कांग्रेस तो बच गई, लेकिन निर्दलीय विधायक जिनको मुख्यमंत्री बनाया गया था वो नहीं बचे, भ्रष्टाचार के आरोप में वो जेल चले गए। अब मुझे आप बताओ कि अभी तक आदिवासियों का शोषण किसने किया? किसने किया? बीजेपी ने किया या कांग्रेस ने किया? इससे बड़ा धब्बा कुछ हो सकता है क्या? ये बताइए आप।